दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. देखिए, अब sardi का मौसम शुरू होने वाला है तो बहुत सारे हमारे व्यूअर हैं जो कमेंट में पूछ रहे हैं, ख़ास तौर से एक हमारे फ्रेंड है यूज़र, पूरा नाम उनका मैं नहीं ले रहा हूं, तो अक्सर कमेंट आता है कि sardi का मौसम आ रहा है, ऐसे मौसम में हम rohu, pathan और snake head ka shikar kaise करे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कैसे शिकार कीजिएगा और चारा भी बताऊंगा कि कैसे आप sardi के मौसम में शिकार करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें मौसम के ऊपर ध्यान देना है। अगर sardi के मौसम में धूप निकला हुआ है और हवा नहीं है, मतलब हवा तेज़ नहीं है, तो आपको शिकार करना चाहिए। sardi के मौसम में धूप निकलने के बाद और धूप कम होने से पहले शिकार करना चाहिए ख़ास तौर से। तो देखिए दोस्तों, ये तो पहला ट्रिक हो गया। उसके बाद से आपको कौन सी मछली को कब शिकार करना है, कैसे शिकार करना है, तो सबसे पहले मैं rohu machhali को बता रहा हूँ। rohu machhali को शिकार करने के लिए जब भी आप जाए, देखेंगे sardi के मौसम में पानी साफ हो जाता है, तो कभी भी फिशिंग हुक आप डालें तो पानी के अंदर थोड़ा दूर डालिएगा और पानी का जो टॉप लेवल है उससे फिशिंग हुक कम से कम डेढ़ मीटर या दो मीटर पानी के अंदर गहराई में होना चाहिए, अगर पानी का गहराई बहुत ज़्यादा है तो। अगर पानी का गहराई मान लीजिए कि एक मीटर है तो आपको एक मीटर से थोड़ा ऊपर फिशिंग हुक रखना चाहिए। मेरा कहने का ये मतलब है, यानी पानी का जो बॉटम है ना, पानी का जो मिडिल वाला हिस्सा है, बीच वाला हिस्सा है, उससे थोड़ा नीचे रहना चाहिए और फिशिंग हुक थोड़ा दूर फेंकिएगा ताकि मछली आसानी से शिकार में आएगी। इसके लिए sardi के मौसम में इस्तेमाल करेंगे कोई भी चारा हो, उस चारा में आपको मुर्गी का अंडा मिक्स करना चाहिए। ज़रूरत हो तो एक चम्मच शहद डालिए। अगर शहद आपने डाला है और मछली का शिकार नहीं हो रहा है तो आपको एक चम्मच और डालना चाहिए। और थोड़ा सा मेथी जो मसाला में इस्तेमाल होता है, वो मेथी का पाउडर एक चुटकी हल्का सा इस्तेमाल कीजिए अपने रोहू शिकार के चारा में। तो ये हो गया rohu machhali शिकार करने का चारा। दूसरा हो गया pathan machhali, जिसको बहुत जगह बुआल, बुआली बोलते हैं या बरारी मछली बोलते हैं। इसको शिकार करने के लिए आपको चाहिए मृगल मछली। अगर जिंदा मृगल मछली मिल जाता है तो कोशिश कीजिए कि आप छोटा-छोटा, ज़्यादा बड़ा नहीं, तीन इंच, चार इंच, पाँच इंच, उससे बड़ा नहीं, तो इस मछली को मिडिल वाला हिस्सा में, बॉडी के मिडिल वाला हिस्सा में फिशिंग हुक लगाइए। लगाने के बाद से पानी का जो टॉप लेवल है, टॉप लेवल से सिर्फ एक फीट एक फीट नीचे फिशिंग हुक रखिएगा, यानी आसानी से आपको अंदाज़ा लगे कि मछली जब तैरे जिंदा है तो, और तैरते हुए आपको एहसास हो कभी-कभी मछली ऊपर नीचे आए तो पठान मछली नीचे कहीं भी होगी, यानी कि बरारी या बुआली मछली नीचे कहीं भी होगी, वो अपना चारा देख लेगी। और, और अक्सर पठान मछली पानी का टॉप लेवल पर हमला करती है मछली के ऊपर। तो ये शिकार करने का तरीका हो गया पठान मछली का। अगर मृगल मछली जिंदा नहीं मिली है, मरी हुई है, तो उसको चाकू से छोटा-छोटा टुकड़ा कर लीजिए और बिना बबलर के, तो ये दोस्तों ट्रिक देखिए, बिना बबलर के इस्तेमाल किए हुए पानी के अंदर फिशिंग हुक डालिए, वो नीचे ज़मीन पर बैठ जाएगा और बुआल मछली उस चारा को खाएगी। तो दोस्तों आप कंफ्यूज होंगे कि पानी का टॉप लेवल में जब शिकार हो रहा है तो पानी के नीचे हम क्यों डालें, तो इसका फ़र्क होता है। जो पानी में मछली जिंदा है, चल रही है, वो पानी का टॉप लेवल पर जाती है, मछली को उसका जो तरंग है, फ्रीक्वेंसी जो है, दूर से मिल जाता है बुआल मछली को और वो तुरंत अटैक करती है। अगर मछली मरी हुई है तो उसका छोटा टुकड़ा करके नीचे डालिए, ज़मीन पर बैठ जाएगा तो बुआल मछली घूमते घूमते आ करके खाएगी। तो दोस्तों कभी भी कोशिश कीजिए जिंदा मछली हो तो आपको तुरंत कम समय में ज़्यादा शिकार मिलेगा, लेकिन अगर मरी हुई मृगल मछली है तो उसको टुकड़ा करके डालिएगा तो शिकार मिलेगा, देर देर से मिलेगा लेकिन मिलेगा। उसके अलावा स्नेक हेड है, स्नेक हेड जो बड़ा वाला snake head है जो आधा किलो या एक किलो का है, तो उस मछली को शिकार करने के लिए आपको चाहिए छोटी मछली, पोठिया मछली। अगर पोठिया मछली जिंदा है तो जैसे बुआल मछली का आपने ट्रिक इस्तेमाल किया है, पानी का टॉप लेवल से एक फीट नीचे फिशिंग हुक है, उसी तरह से पोठिया मछली लगाइए स्नेक हेड के लिए दोस्तों, तो जिंदा है तो, तो ये बेहतर शिकार होगा। अगर जिंदा नहीं है, पोठिया मछली मरी है, तो कम से कम आपको दो फीट, तीन फीट, चार फीट पानी के टॉप लेवल से नीचे फिशिंग हुक रखना है और इंतज़ार करना पड़ेगा आपको शिकार करने के लिए, क्योंकि मछली मरी हुई है तो आपको शिकार तो मिलेगा लेकिन देर से मिलेगा। लेकिन अगर जिंदा पोठिया मछली है तो कम समय में आप ज़्यादा स्नेक हेड का शिकार करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ ट्रिक था, इस ट्रिक को आजमाइए दोस्तों, काफ़ी कारगर है। अगर आपको फ़ायदा पहुंचता है दोस्तों तो वापस आकर के हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा दोस्तों, अगर आपको फ़ायदा पहुंचता है तो। दोस्तों एक चीज़ इसमें जानना ज़रूरी है, कोई भी वीडियो देखिए तो आखिर तक देखिए, कोई भी ट्रिक मिस कर देंगे तो आपको शिकार में मुश्किल होगा। धन्यवाद दोस्तों।